बीजेपी ने आज से छट रत यात्रा की शुरुवात की है उत्तरपूर्वी दिली से सांसन मनोस्तिवारी दोरा यह यात्रा जो है वो शुरू की गई है मकसद क्या इस छट यात्रा का देखिए इस छट यात्रा का मकसद उन आम लोगों से बात करना है जो लोग छट के बरत को करते हैं जो छट के बरत को करते हैं उनसे मैं पूछ रहा हूँ कि हमने जो बात उठाई है वो गलत तो नहीं है उसके तहट हमने ये छट रत यात्रा शुरू किया, आज हमारी पहला रत यात्रा का पहला पढ़ाव सोनिया भी हार था, और हम हर दिन यात्रा के बाद एक दिन समय देंगे दिल्ली सरकार को, कि आप इसको अभी भी समय है, प्रोपोजल लाइए DDMA को, और जब कोरोना गाइडलाइन के साथ, स्विमिंग पूल में सनान हो सकता है, तो फिर तो कोई कारण नहीं कि छट को आप प्रतिवंदित करें, सवाल यह है कि दिल्ली सरकार का और तमाम जो लोग है, उनका आरोप है, और आप पे सिधा टार्गेट वो कर रहे हैं कि जो पाबंदी लगाई है, वो DDMA द्वारा लगाई गई है, जिसके सर्वे सर्वा उपराज्ये पाल है, तो उनको प्रोपोजल देने में क्या जाता है अगर मैं दो मिनिट के लिए उनकी बात को माल लूँ, DDMA में कोई BJP का तो कंडिडेट नहीं है, सब आमादमी पाटी के लोग है, उनकी सरकार के लोग है, अगर उनको लगता है कि LG साहाव नहीं यह किया है, तो वो अपना पक्ष तो असपष्ट करें, अपने पक्ष में त पहले दिन उनके दो बिधायकों ने, शायद में नाम ले रहा हूँ, संजीव जा और बिनय मिस्रा, इन दो लोगों ने कहा था यही बात जो आप कह रहे हैं, तो हमने उनका स्वागत किया, हमने अरभीन केजरिवाल जी को कहा कि आपके बिधायक भी इसका समर्थन कर रहे ह कि चट में प्रतिबंद नहीं होना चाहिए, तब उनका दूसरे दिन आ गया कि आप लोग चट गंदी राजनीती मत करो, हम चट पे प्रतिबंद रहेगा, तो इसमें तो सब साफ हो जाता है, मैं LG साहब से मिल के भी आया हूँ, LG साहब निश्चित रूप से DDMA क्या प्रोपोजल तो सरकार को देना है, प्रोपोजल दे दे, हम देखी आगे क्या क्या कर लेते हैं, क्या चुनावों से पहले BJP को पुरवांचलियों का वोट बैंक को रूजाने के लिए एक नया मुद्दा मिल गया है, देखी हम इसको वोट बैंक से जोड के चली नहीं रहे यह तो आस्था का मुद्दा है, और पुरवांचल के ही लोगों पे अत्याचार क्यों, उन्हीं के तेवहार पर रोप क्यों, पीछे तो जो भी तेवहार गए हैं, वो सब कुछ सारे तेवहार हुए हैं, हमने इद और यह भी जो बिता है, बकरीद, सब पे हमने देखा, आ आपके यांके फटी की फटी वीडियो देखके रह जाएंगी, तब कोई प्रतिबंद नहीं था, मतलब अब मैं क्या बताओ, मेरे शब्द भी नहीं निकल रहे हैं कि क्या इस्थितियां थी सणकों पे, तो सिर्फ छट के साथ ही ऐसा वेदभाव, क्यों? यह हमारा प्रश ना तो मुह नाक आखकान से होता है, मास्क पहन के, वैक्सीन लगा के, हर तरह से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हैं लोगों को छट करने का अनुमती दीजिए, आप जहां खड़ा होना है वहां की संख्या निश्चित करिए, जो वैक्सीन नहीं लेगा उसको मत छट क देता हूँ, वो इस बात को समझ रही है, अर्विंद केजरिवाल जितना जली समझ ले उतना ही अच्छा है, इस सरकार ने तो साफ का है कि वो इसके छट पर को नहीं मनाने देगी, डीडीयमे की गैडलेंस है, अब सांसर साहब है, क्या उपरा जेपाल से मिलेंगे, क्या आ नौरात्री का फैसला लेना था साथ दिन पहले हुआ, रामनीला का फैसला लेना था साथ दिन पहले हुआ, तो छट का फैसला दो महीना पहले कैसे भाई, तभी हमें इनके नियत पे शक होता है, और हम सड़कों पे है, मनुस्तिवरी जिंगा साफ तोर पे कहना है कि दिली स सरकार पर उनका सीधे तोर पर आरूप है कि चटपर को लेकर के सरकार राजनीती कर रही है और ऐसे में वो सरकार के किलाब दिल्ली में इस तरीके से रख यात्रा जो है वहर रोज निकालेंगे ताकि सरकार चटपर परलगी पाबंदी को हटा है